हेलो फ्रेंड्स, आज का, आज हमारा जो लेक्चर है वो लेक्चर नंबर फाइव है, यूनिट टू का पार्ट वन। इसमें हम बात करेंगे कि cutting room planning होती क्या है। इससे पहले हम थोड़ा सा डिस्कस करें कि इससे पहले हमने क्या क्या चीज़ कवर कर चुके हैं। इससे पहले हमने कवर किया था यूनिट वन में कि हमारा जो अपैरल इंडस्ट्री का ओरिजिन कब हुआ था, और उसके बाद हमने present status of apparel industry की क्या है वो पढ़ी थी, स्वॉट ऑफ अपैरल इंडस्ट्री की क्या है स्ट्रेंथ, उसकी वीकनेस, उसकी अपॉर्चुनिटी, उसके थ्रेट, ये इन सब के बारे में बात करी थी। उसके बाद हमने लास्ट जो हमारा जो लेक्चर था उसमें हमने बात की थी कि टाइप ऑफ मैन्युफैक मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम, कि हमारे जो मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम है, हमारा जो प्रोडक्शन सिस्टम है वो कितने टाइप्स के होते हैं। वैसे तो हमारे बहुत सारे होते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे सिर्फ बात कितनी की करी, सिर्फ तीन टाइप्स की। पहला हमारा सब कॉन्ट्रैक्ट, दूसरा हमारा है होल गारमेंट सिस्टम जिसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया था। पहला हमारा कंप्लीट होल गारमेंट सिस्टम और दूसरा है हमारा डिपार्टमेंटल होल गारमेंट सिस्टम। उसके बाद हमने बात करी थी असेंबली की, जिसको भी तीन पार्ट में डिवाइड किया था, टेलर सिस्टम, टीम वर्क और हमारा यूनिट प्रोडक्शन सिस्टम। और आज हम बात करेंगे अपनी सेकंड यूनिट के फर्स्ट टॉपिक को कि cutting room planning होती क्या है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कटिंग की। जो हमारा, जो आप लोगों ने देखा होगा, जो हमारा फ्लो चार्ट है हमारा गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का, उसमें जो हमारा कटिंग सिस्टम है ये हमारे एट्थ नंबर पे आता है। सबसे पहले हम एक डिज़ाइन तैयार करते हैं, उस डिज़ाइन का एक पैटर्न डिज़ाइन बनता है, फिर उसकी सैंपल बनाया जाता है, फिर उसका प्रोडक्शन पैटर्न बनाया जाता है, फिर उस पर ग्रेडिंग करी जाती है, फिर मार्कर उस पर मार्क करता है, फिर उसको स्प्रेड किया जाता है, देन उसके बाद आता है हमारा कटिंग का। कटिंग करने के बाद उसको शॉर्टिंग करी जाती है और फिर उसकी बंडलिंग करी जाती है। जब उसकी बंडलिंग हो जाती है उसके बाद उसको स्विंग के लिए भेजा जाता है, जहाँ पे उसके अलग-अलग जो उसके गारमेंट के जो कंपोनेंट है उसको असेंबल करके उसका स्विंग किया जाता है, उसको सिलाई करी जाती है। फिर उसका इंस्पेक्शन होता है, उसके बाद में उसकी प्रेसिंग करते हैं, फिर उसका फाइनल इंस्पेक्शन करते हैं, उसके बाद उसकी पैकिंग करते हैं और देन उसके बाद हम उसको डिस्पैच के लिए भेज देते हैं। तो जो हमारा कटिंग प्रोसेस है ये आता है हमारा एट्थ नंबर पे। तो आइए बात करते हैं कि एक cutting प्रोग्राम planning होती क्या है। ये है हमारा कि एक इंडस्ट्री में किस तरीके से स्ट्रेट कटर का यूज़ करके हम लोग अपने पैटर्न कट करते हैं फैब्रिक पे, कि हम लोगों की जो फैब्रिक की जो लेयर है, हम लोग कई लेयर को एक साथ जो हमारी स्प्रेडिंग टेबल होती है उस पर उसको रखते हैं, फैलाते हैं अपने कपड़े को, और फिर उस पर जो हमारा जो पैटर्न होता है, जो उस पैटर्न के साथ, उस पैटर्न की मदद से क्या करते हैं हम अपने जो ये कटर है इससे उस पैटर्न को कट कर देते हैं।
आइए स्टार्ट करते हैं एक जर्नल इंट्रोडक्शन की कटिंग होती क्या है। The first stage in the manufacture of garment is the cutting of material into the necessity pattern shape. इसमें बताया गया है कि जो पहली स्टेज है हमारी मैन्युफैक्चर ऑफ गारमेंट में, वो कटिंग मटेरियल में वो क्या है कि हम लोगों को जो भी हमारा आवश्यक पैटर्न है उसको उसमें कट करना। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो कि कपड़ों के निर्माण में जो पहला चरण है वो सामग्री को आवश्यक पैटर्न के आकार में काटना होता है। जो भी आपकी आवश्यक जो पैटर्न होता है उसके आकार में आप अपना पैटर्न, जो आपकी सामग्री है उसको क्या करते हो, मटेरियल को कट करते हो। These are then joined together by means of sewing to create three dimensional garment. यहाँ पे बताया गया है फिर उन्हें क्या करते हैं, थ्री डायमेंशनल गारमेंट बनाने के लिए उसमें उसे सिलाई के माध्यम से एक साथ जोड़ दिया जाता है। Where large quantities of a garment style must be cut, a lay is create which consist of many plies of fabric spread one above the other. इसमें बताया गया है जहाँ एक गारमेंट स्टाइल की बड़ी मात्रा में कटिंग की जानी चाहिए, की जाती है, एक परत बनाई जाती है, मतलब आपकी जो फैब्रिक है उस पर एक के ऊपर एक ले बनाई जाती है जिसमें कपड़े के कई सारे ढेर होते हैं कि एक के ऊपर एक आप फैब्रिक को स्प्रेड करते जाते हो। इसमें से उस ले के ऊपर जितने भी आपको डिज़ाइन वगैरह बनाने होते हैं आप उनको क्रिएट करते हो, उनको रख के बनाते हो, ठीक है। From this all the garment piece for all the size have been that have been plan for that lay are cut. जितने भी आपको साइज़ बनाने होते हैं, जो भी आपने प्लान किए गए हैं, आप क्या करते हो उस ले पर रखते हो और उसको कट करते हो। The pattern shape for this garment may be drawn on a paper marker place on top of the lay. जो आपकी शेप है गारमेंट की उसको आप किस पे बना के रखते हो, एक पेपर मार्कर पे आप बना के रखते हो और फिर उसको क्या करते हो आप उस ले, जो आपने कपड़े की जो ले बनाई हुई है आप उस पे रखते हो और उसको मार्क कर लेते हो। और information as to their shape and position may be held within a computer to be plotted similar on a paper marker और use to drive an automatic cutter. इसमें बोला गया है कि इसी तरह एक पेपर मार्कर या फिर प्लॉट किया जाता है या फिर आप उसको ऑटोमेटिक कटर चलाने के लिए उपयोग भी कर सकते हो। तो ये था हमारा एक सिंपल सा इंट्रोडक्शन कि हम लोग क्या करते हैं। सबसे पहले जो हमारी स्प्रेडिंग टेबल है उस पर अपना फैब्रिक को फैलाते हैं, एक के ऊपर एक हम ले को इसी तरीके से फैलाते जाते हैं। उनमें कोई भी हम जो हमारी बोल सकते हो कोई भी झुरी वगैरह हम नहीं आने देते, उसको बिल्कुल एक स्ट्रेट उसमें हम इसको फैलाते हैं अपने फैब्रिक को। और उसके बाद जो भी हमारा पैटर्न डिज़ाइन होता है हम उसको उस पर मार्क करते हैं और उसके बाद हम उसको स्ट्रेट कटर से क्या करते हैं, उसकी कटिंग कर लेते हैं। Why cutting room management is so important, कि हमारा जो cutting room है ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों है। Cutting room is an extremely important section in the garment manufacturing process which has a major impact on the probability of the business. यहाँ पे बात करी गई है कि जो हमारा cutting room है ये बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट सेक्शन है हमारे गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का, जो कि हमारे जो बिजनेस होता है, बिजनेस की जो प्रोबेबिलिटी होती है ये उस पर एक बहुत बड़ा मेजर इम्पैक्ट डालता है। जो हमारी cutting room है ये हमारे बिजनेस की प्रोबेबिलिटी पर एक मेजर इम्पैक्ट डालता है। Following are the few reason which describe the importance of the efficient management of the cutting room in garment manufacturing process. नीचे के जो दिए गए जो आपके कुछ जो रीज़न है वो डिस्क्राइब करते हैं कि आपका जो cutting room है गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग में वो किस तरीके से एक इफ़ेक्टिव मैनेजमेंट जो है वो प्रोवाइड करता है। सबसे पहला जो पॉइंट है, cutting room being the feeding point of feeding point to the factory has massive impact on all the further processes of garment manufacturing, that is sewing, finishing etc. यहाँ पे बात करी गई है कि जो cutting room फैक्ट्री के लिए फीडिंग पॉइंट होने के कारण हमारे जो गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग की सभी आगे की जो प्रोसेस है, जैसे हमारी स्टिचिंग हो गई, हमारी स्विंग हो गई, सॉरी स्विंग हो गई, हमारी फिनिशिंग हो गई आदि पर एक मैसिव इम्पैक्ट ये डालता है। उसके बाद हम बात करेंगे second point, cutting being the first operation of garment manufacturing lay the foundation of quality of the garment to be made. यहाँ पे बताया गया है कि कटिंग गारमेंट गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग का पहला ऑपरेशन है जो बनाए जाने वाले गारमेंट की क्वालिटी की नींव रखता है। जो हमारी क्वालिटी है गारमेंट की उसका ये फाउंडेशन माना गया है।
Any imperfection in cutting process can result in non conformance of the quality standard of all further processes. यहाँ पे बताया गया है कि काटने की जो प्रोसेस है, उसमें किसी भी इम्परफेक्शन के परिणाम स्वरूप आगे की सभी प्रक्रियाओं के गुणवत्ता मानकों का अनुपालन नहीं हो सकता। अगर हमारी कटिंग प्रोसेस में ही कोई दिक्कत आ जाएगी तो हम आगे के जो फर्दर जो हमारे स्टेप होते हैं, उनको हम अच्छी तरीके से नहीं कर सकते। उस क्वालिटी में हम नहीं कर सकते। एक अच्छी क्वालिटी स्टैंडर्ड में हम उसको नहीं बना सकते, अगर हमारी कटिंग प्रोसेस में ही कुछ कमी हो जाती है। इसके बाद हम बात करेंगे कि cutting room, एक cutting room होता कैसा है। Space requirement for cutting room, एक cutting room के लिए हमें कितना स्पेस की हम लोगों को ज़रूरत पड़ती है। The cutting room should have enough space to house all necessary equipments and manpower. To add to it, the cutting room should have sufficient space for sorting fabric roll of, of running lay and cut bundle and WIP of at least one day of feeding for the sewing action. इसमें बोला गया है कि cutting room में सभी आवश्यक उपकरण रखने के लिए पर्याप्त जगह होनी चाहिए। मतलब जो जितने भी हमारे नेसेसरी जो इक्विपमेंट है उनको cutting room में रखने के लिए हमारे पास एक इनफ स्पेस होना चाहिए। और मैन पावर जैसे और मैन पावर इसे जोड़ने के लिए cutting room में रनिंग ले और कट बंडलों के फैब्रिक रोल को स्टोर करने के लिए पर्याप्त जगह होनी चाहिए। और जो हमारे मैन पावर हैं, जो हमारे वर्कर हैं, जो हम cutting room में काम करते हैं, उनके लिए भी एक स्पेसिफिक स्पेस होना चाहिए जिससे वो अपना जो काम है वो उसको अच्छे से कर सके। अगर किसी cutting room में आप एक छोटे से कमरे में आप बहुत सारे इंसान को काम करने के लिए बोलोगे तो उनके लिए वो काम करना इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होगा, इफ़िशेंसली इफ़िशेंसी वो नहीं होगा, मतलब इतना ज़्यादा लाभदायक उनके लिए वो नहीं होगा, क्योंकि क्या है कि वो काम जो है वो अच्छी तरीके से नहीं कर पाएँगे। जितना अच्छी तरीके से वो एक मतलब जितनी उनको जगह चाहिए काम करने के लिए, अगर हम उन लोगों को उतना काम करने के लिए जगह दे रहे तो हमारा जो काम है वो अच्छे तरीके से तभी हो पाएगा जितना एक वर्कर को काम करने के लिए स्पेस चाहिए, अगर हम उसको उतना स्पेस प्रोवाइड कराएँ।
जैसे कि इसमें बोला गया है to add to it the cutting room should have sufficient space for store storing fabric roll. जो भी हमारे फैब्रिक के जो रोल है उनको रखने के लिए भी हमारे पास क्या होना चाहिए, एक सुफिशेंट जो है स्पेस होना चाहिए। और जो हमारे कट बंडल है उनके लिए भी हमारे पास काफ़ी स्पेस होना चाहिए, तभी जाके जो हमारा cutting room है वो एक सही मायने में हमारा जो cutting room है वो तैयार होता है। As a thumb rule the cutting room area should be equivalent to 40% of the sewing area, sewing section area. For example, if sewing section area is one, वो sorry, 10,000 square feet, then cutting room area equals to 10,000 into 40% equals to 4,000 square feet. इसमें बोला गया है कि एक नियम के रूप में काटने के कमरे का जो एरिया है वो जो हमारे स्विंग एरिया है उससे 40% के बराबर होना चाहिए। मतलब ये एक रूल है कि जो हमारे जो cutting room है, हमारा cutting room हमारे जो स्टिचिंग रूम होता है, जो हमारा स्विंग रूम होता है, उसके 40% के बराबर होना चाहिए। हमारे स्टिचिंग रूम के बरा स्टिचिंग रूम के 40% के बराबर होना चाहिए हमारा cutting room. जैसे कि इन्होंने बताया गया है कि अगर हमारा जो स्विंग रूम है वो दस हज़ार स्क्वायर फीट है, तो जो हमारा cutting room है वो कैसे निकाल लेंगे हम, दस हज़ार इंटू फोर्टी परसेंट, तो ये हमारा निकल के आएगा चार हज़ार स्क्वायर फीट। जो हमारा cutting room है वो चार हज़ार स्क्वायर फीट होना चाहिए अगर हमारा जो स्विंग रूम है वो दस हज़ार स्क्वायर फीट है। इसके बाद बात करी गई है कि it should be noted that this area is exclusive of the fabric storage area. यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि ये जो एरिया है, ये जो हमारा फैब्रिक, मतलब जो हमारा फैब्रिक स्टोर एरिया है, ये अलग होना चाहिए हमारे cutting room से। जो हमारा फैब्रिक स्टोरेज एरिया है ये अलग होना चाहिए। The layout of the cutting room should be made so as to have forward flow of work and to avoid backward movement backward movement of the material between different operation. इसमें बोला गया है कि cutting room का लेआउट इस तरह से बनाया जाना चाहिए कि काम का जो आगे का जो प्रवाह है, वो जो काम करने का जो फ्लो है, वो फॉरवर्ड होना चाहिए, ना कि ये जो हमारा काम करने का जो तरीका है, ये हमारे अलग अलग जो हमारे मटेरियल है या ऑपरेशन है, इनकी वजह से वो बैकवर्ड मूवमेंट में आए। तो हमारा जो cutting room है वो इस लेआउट में होना चाहिए कि हमारा जो काम करने का तरीका है वो आगे बढ़े, ना कि वो पीछे की तरफ जाए। There should be provision for parking the trolley and storage rack storage racks for storing the end bit and VIP. यहाँ पे बात करी गई है कि एंड बिट और हमारे वीआईपी के जो स्टोरेज है, स्टोरेज के लिए ट्रॉली और स्टोरेज रैक को पार्क करने का प्रोविज़न होना चाहिए। ये था हमारा कि एक हमारा जो cutting room होता है, हमारे cutting room का स्पेस हमारा जो स्विंग रूम है उसके फोर्टी परसेंट के बराबर होना चाहिए। इसमें जो कुल मिला के बात बोली गई है वो यही बोली गई है कि हमारा जो cutting room है उसमें स्पेस इतना होना चाहिए कि हमारे वहाँ पे जो काम करने वाले जो मैन पावर है, है उनको कोई दिक्कत ना हो और ना ही जो उनका जो मटेरियल है वो उसको आराम से रखे वहाँ पे अच्छी तरीके से अपनी कटिंग जो है वो प्रॉपर तरीके से कर सके। और इसमें ये चीज़ बोली गई है कि जितने भी हमारे cutting room के जो भी हमारे इक्विपमेंट होते हैं, जो भी हमारे औजार होते हैं, वो इसमें अच्छी तरीके से रखे जा सके। इसके बाद हम बात करेंगे कि हमारी एक cutting planning होती क्या है, cutting planning क्या होती है, कटिंग क्या होती है, सॉर्टिंग और बंडलिंग क्या होती है, मैन पावर एंड मशीनरी क्या होती है। इससे नेक्स्ट वीडियो वीडियो में हम लोग अपनी cutting planning और कटिंग के बारे में बात करेंगे। Thank you.